हेलो बच्चों, पिछले विडियो में हमने समय नापने की इकाईउं के बारे में जाना, इस विडियो में हम अलग-अलग कार्य करने में कितना समय लगता है, इसके बारे में जानेंगे आज शेर खान का जन्म दिन है, सभी लोग सुभा से उसकी जन्म दिन की तैयारी में लगे है, शेर खान की मा ने उसके जन्म होने पर उसके बगीची में एक पौधार लगाया था, अब उस पेड़ पर सुन्दर फूल लगे है बच्चों, क्या आप जानते हैं कि पेड़ उगने में कितना समय लगता है, सेकेंड, मिनिट या साल साल, बिल्कुल ठीक, पेड़ उगने में काफी साल लग जाते हैं, शेर खान की मा पार्टी के लिए तैयारी कर रही हैं, वो काफी व्यंजन बनाएंगी अब वो सूच रही हैं कि मेहमानों के आने में केवल कुछ घंटे ही बचे हैं, क्या वो तब तक सारी तैयारिया कर पाएंगी बच्चों, आपको क्या लगता है? स्वादिष्ट व्यंजन बनाने में कितना समय लगता है? महीने, घंटे, या सेकेंड? स्वादिष्ट व्यंजन बनाने में कुछ घंटे लगते हैं, उन्होंने अपने रसोईये की मदद से स्वादिष्ट व्यंजन तैयार करवा लिए बच्चों, यहां शेर खान के जन्वदिन से संबंधित कुछ कार्य लिखे हैं? क्या आप इन कार्यों को उनकी समय की इकाईयों के साथ जोड सकते हैं? आप चाहे तो विडियो को रोक कर इसका उत्तर ढूंड सकते हैं? शबाश बच्चों, आपने इनके उत्तर बिलकुल सही ढूंडे हैं। पार्टी की सारी तैयारिया हो गई। और सभी महमान पार्टी में आ गए। लेकिन यह क्या? गोलू को आने में इतनी देर क्यों लग गई? जब शेर खान ने उससे देर से आने का कारण पूछा, तब गोलू ने उससे बताया कि उसके घर के पास नया पुल बनने के कारण वो ट्राफिक में फस गया था। बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि एक पुल बांधने में कितना समय लगता है? बिलकुल ठीक, पुल बांधने में महीनों लगते हैं। गोलू भी पार्टी में शामिल हो गया और सभी दोस्तों ने शेर खान का जन्विन दुमधान से मनाया। बच्चों, इस वीडियो में हमने कुछ दिल्चस उदाहरन द्वारा अलग-अलग कार्य करने में कितना समय लगता है? इसके बारे में जाना। अगले वीडियो में हम इससे संबंधित कुछ गलत अवधारनाओं को देखेंगे। बच्चछ गया। बच्चों, इस वीडियो में हम थे दो। क्यब के अन्विम बच्च्च